Hello, good morning students. आज देखो मैं आपको नया टॉपिक इसका स्टार्ट करा रही हूँ, ट्रांसजेनिक एनिमल्स या जिन्हें बोलते हैं पारजीवी जंतु। और ये जो जंतु, जैसे अभी अपन ने पहले वाले उसमें वीडियो में देखे थे कि कितने सारे प्लांट्स तैयार करे थे, तो वैसे ही एनिमल्स या जंतुओं को भी तैयार किया जाता है। और इसमें भी वही सिंपल मेथड है कि हम जो भी हमारा डिजायर्ड जीन है, वांछित जीन है, उस जीन को हम ट्रांसफ़र करते हैं। और ट्रांसफ़र करने के लिए एक जो मेथड होता है उसे बोलते हैं ट्रांसफेक्शन मेथड। और इससे जो है, जो भी हमारा जीन है वो जीन उनके एम्ब्रियो या भ्रूण में जुड़ जाता है और जुड़ने के बाद जो नया जंतु तैयार होता है तो उसमें वही कैरेक्टर होते हैं जो कि हमारे डिजायर्ड या वांछित होते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले इसकी देखो डेफिनेशन, तो देखो सबसे पहले इसकी परिभाषा या डेफिनेशन है तो हिंदी में कि जंतु जिसकी जनन कोशिकाओं में शरीर के बाहर दूसरे जंतु का जीन प्रवेश करवाया जाता है, तो ऐसे जंतुओं को हम क्या बोलते हैं, ट्रांसजेनिक या पारजीवी। और इंग्लिश में अपने पास में सिंपल सा डेफिनेशन है कि animal in which segment of DNA has been physically inserted into the genome. और ये जो जीनोम है ये अपना डीएनए सेगमेंट होगा और ट्रांसफेक्शन मेथड होगा जिसके थ्रू इसमें ये एंटर करवाया जाएगा। इसका मैं आपको एक प्रोसेस दिखा रही हूँ। अब इसके लिए देखो यहाँ पे आपके बुक में भी ये मेथड दिया हुआ है कि यहाँ पे हम सबसे पहले जो भी, जैसे यहाँ ट्रांसजेनिक माउस बनाया जा रहा है, तो यहाँ पे देखो सबसे पहले एक फीमेल ली जा रही है जिसे हम सुपर ओव्यूलेटेड मादा या सुपर ओव्यूलेटेड फीमेल कहते हैं। सुपर ओव्यूलेटेड मतलब ये होता है कि इसमें ऐसे हार्मोन डाले जाते हैं, जैसे अभी आप पढ़ चुके हो एलएच और एफएसएच, तो उन हार्मोन्स को ज़्यादा क्वांटिटी में डाला जाता है जिससे कि इसमें बहुत सारे जो है एग बनते हैं। और एग बनने के बाद में फिर इसमें फर्टिलाइजेशन करवाया जाता है। तो फर्टिलाइजेशन में एक तो हमारे पास में फीमेल का प्रोन्यूक्लियस है यानी मादा पूर्व केंद्रक है, और दूसरा हमारे पास में मेल का प्रोन्यूक्लियस है। दोनों को यहाँ हम आर्टिफिशियल मेथड से फर्टिलाइजेशन करवाते हैं। और यहाँ पे आपको दिख भी रहा है कि कैसे हम माइक्रो इंजेक्शन के थ्रू जो है, मैंने आपको माइक्रो इंजेक्शन बता रखा है, तो माइक्रो इंजेक्शन के थ्रू जो है हमें जो भी जीन इसमें डालना है उस जीन को, जो यहाँ पे आपको ट्रांस जीन लिखा हुआ है, उस जीन को पिपेट से यहाँ पर डाला जाता है। और डालने के बाद में फिर ये जो एग है ये फर्टिलाइज्ड भी हो गया, इसमें एम्ब्रियो भी हो गया। फिर इस एग को हम दूसरी किसी फीमेल के अंदर इम्प्लांट करते हैं, प्रत्यारोपित करते हैं और फिर प्रत्यारोपित करने के बाद में इसके जो भी बच्चे बनते हैं वो बच्चे क्या कहलाते हैं, ट्रांसजेनिक, जैसे यहाँ लिखा भी है माइस या जो ट्रांसजेनिक चूहे हैं। और इन बच्चों में हमें वही कैरेक्टर मिलेगा जो कि हमें यहाँ पर चाहिए। अब देखो यहाँ पे मैंने आपको एप्लीकेशन या जो भी हमारा उद्देश्य है जो कि जीन ट्रांसफर से यहाँ मिलता है, तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं कि जैसे यहाँ पे मेडिकल इम्पोर्टेंस है कि जिसमें आप डिजीज के लिए मॉडल बना सकते हो, बायोरिएक्टर, फार्मास्यूटिकल, ये सारी चीज हो गई। अगर एग्रीकल्चर की बात करते हो तो हम ऐसे डिजीज रेजिस्टेंस एनिमल्स भी बना सकते हैं, प्लांट भी बना सकते हैं और जो एनिमल्स हैं उनकी क्वांटिटी जो है दूध की, मांस की, अंडे की, वूल की, उनका प्रोडक्शन, उनका उत्पादन बढ़ा सकते हैं। फिर अगर अपन इंडस्ट्रियल इम्पोर्टेंस देखें, औद्योगिक, तो हमारे पास में ऐसे केमिकल्स हैं वो तैयार किए जा सकते हैं। अब जैसे जो भी है स्पाइडर सिल्क है, फिर जैसे हमारे पास में बकरी है तो वो गॉट, मिल्क ऑफ गॉट, इसको हम बढ़ा सकते हैं। तो ये जो है यहाँ पर, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो बकरी का दूध होता है उसमें वो फुल ऑफ एंटीबॉडीज होता है, यानी एंटीबायोटिक्स उसमें प्रतिरक्षी उसमें बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो इंडस्ट्री के थ्रू जो है हम ये काम यहाँ पर कर सकते हैं। अब देखो इसके अलावा भी अब जैसे मान लीजिए कि जो भी हमारे पास में हेरिडिटिकल डिजीज हैं, अनुवांशिक रोग हैं, उनमें हम इसका उपचार कर सकते हैं। फिर प्रोटीन बढ़ा सकते हैं, जो एनिमल्स होते हैं उनमें प्रोटीन बढ़ा सकते हैं। कोई जीन अगर खराब है तो उसको भी हम निष्क्रिय कर सकते हैं, इनएक्टिव कर सकते हैं। और उसके अलावा हमें बहुत सारी हमारे डीएनए है, जीन है या सेल के अंदर की जो चीज़ें हैं उन सब की भी हम यहाँ पे स्टडी कर सकते हैं। अब देखो आपकी बुक में कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं जिससे अपने को पता लगेगा कि कैसे कैसे अपन ने ट्रांसजेनिक एनिमल्स यहाँ पर बनाए। अब देखो सबसे पहले आपकी बुक में दिया हुआ है सामान्य कार्यिकी व विकास, यानी नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट। अब इसमें देखो अपन जो ये ट्रांसजेनिक एनिमल्स बना रहे हैं उन एनिमल्स के थ्रू हम कोई भी जीन है उसकी एक्टिविटी को वो किस तरह से कंट्रोल कर रहा है, उसका बॉडी पे क्या इफेक्ट है, ये सारी चीजें हम कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ जैसे आपके बुक में एग्जाम्पल भी दिया है कि जो इंसुलिन है वो हमने हार्मोन है वो यहाँ पे तैयार कर लिए, उसमें हमें पता है कि जैसे मान लीजिए कि आपको बताया भी था ए और बी वहाँ पे पॉलीपेप्टाइड चेन यहाँ तैयार की थी, तो उसी तरीके से उससे पता लग गया कि वो जो पॉलीपेप्टाइड चेन है उनको अगर हम जो भी एम्ब्रियो उसकी ग्रोथ में यूज कर सकते हैं। उसके अलावा हमारे पास में आजकल ग्रोथ हार्मोन का भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है कि जैसे मान लीजिए कि जिनमें लंबाई नहीं है तो उसके लिए हम ग्रोथ हार्मोन का यूज़ करते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, फूड है उसमें हम उसको यूज़ कर सकते हैं, जिनसे जो कि हम बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू या Transgenic एनिमल से इसमें बढ़ा सकते हैं। अगला जो इसका यूजेज है वो है रोगों का अध्ययन या डिजीज, स्टडी ऑफ डिजीज। तो इसके लिए हम जो है कुछ Transgenic एनिमल्स को एज ए टेस्टिंग या फिर आप ये कह सकते हो कि जो भी हम केमिकल्स बना रहे हैं डिजीज के लिए, जो भी दवाइयाँ बना रहे हैं, तो उन दवाइयों को किसके अंदर पहले टेस्ट किया जाता है, ये Transgenic एनिमल्स में किया जाता है। तो यहाँ पे जैसे आपको दे भी रखा है कि ये इस तरीके के ट्रांसजेनिक माइस हैं जिनमें हम कैंसर है और सिस्टिक फाइब्रोसिस, एल्जीहीमर, ये कुछ हमारे पास में डिजीज हैं। उन डिजीज की जो भी हम दवाई वगैरह बनाते हैं, जो भी हम एंटीबायोटिक्स बनाते हैं, तो उनके लिए हम इन Transgenic एनिमल्स का यूज करते हैं। अब देखो जो नेक्स्ट हमारे पास में एग्जाम्पल है वो है बायोलॉजिकल प्रोडक्ट या जैव उत्पाद, और इसको थोड़ा सा आप इम्पोर्टेंट कर लेना क्योंकि देखिए अब यहाँ पर हमें अगर जो भी हमारे बायो प्रोडक्ट हैं, जैव उत्पाद हैं, उनको हम अगर मनुष्य के थ्रू बनाए तो उसमें काफ़ी जो है महँगा भी होता है, प्लस उसमें हमें क्वांटिटी भी कम मिलती है। इसलिए जो है हम ऐसे जो भी बायो प्रोडक्ट हैं वो किसमें बनाते हैं, एनिमल्स में बनाते हैं। और उसके लिए हम यहाँ पे मैं आपको एक प्रोसेस भी गाय का दिखा रही हूँ कि इस तरीके से जो है गाय के अंदर अपन को जो भी अपना डिजायर्ड जीन है उसको एंटर करके हम इस तरीके की ट्रांसजेनिक काऊ का निर्माण कर सकते हैं। और वो उससे क्या होता है कि हमें प्रोडक्शन भी जो है अच्छा मिलता है, यानी क्वांटिटी भी उसकी अच्छी होती है और क्वालिटी भी उसकी अच्छी होती है। अब देखो इस प्रोडक्ट के थ्रू हमारे पास में ये एग्जाम्पल आप कर भी लेना, जैसे एक डिजीज होती है वायुस्फीति या जिसे बोलते हैं एम्फीसीमा, उसके लिए एक यूज किया जाता है protein alpha first anti trypsin, और ये जो है वो किसमें बनाया जाता है, इन एनिमल्स में बनाया जाता है। और इसके लिए हमारे पास में जो बकरी है या गाय है उसमें हम इसको यूज करते हैं। और ये प्लाज्मिनोजन एक्टिवेशन होता है जो बकरी में किया जाता है, और लैक्टोफेरिन है वो गाय के अंदर किया जाता है। फिर उसके बाद में एक और है फिनाइल कीटोन्यूरिया, ये भी आप डिजीज पढ़ोगे, और सिस्टिक फाइब्रोसिस। तो इनके जो भी केमिकल्स हैं, या आप एक तरह से कह सकते हो इनके लिए जो दवाई है वो दवाई हम किस में तैयार कर रहे हैं, इन ट्रांसजेनिक बकरी जो गॉट होती है उसमें या काऊ में, जिससे कि इनके मिल्क के थ्रू ही हमें एंटीबायोटिक्स ऐसे मिल जाते हैं ताकि हमें ऊपर से कोई भी जो है एक तरीके से मेडिकल मेडिसिन खाने की जरूरत नहीं होती है। अब देखो एक और है टीका सुरक्षा जांच, यानी कि वैक्सीन सेफ्टी। तो वैक्सीन सेफ्टी के लिए हम जैसे यहाँ पे आपको दिख भी रहा है एक चूहा है, तो जो भी हम वैक्सीन वगैरह बनाते हैं तो वो बनाने, जैसे अभी कोरोना के भी आपके चल रहा है, तो जो भी वैक्सीन बनती है वो वैक्सीन पहले इन एनिमल्स पे ट्राई की जाती है, और अगर यहाँ पर हमें पॉजिटिव इफेक्ट मिलता है तो फिर हम उसको आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे भी जैसे अभी ये आप देख रहे हो तो पोलियो का है वैक्सीनेशन, वो ट्रांसजेनिक माइस पे किया गया। तो ये इस तरीके से जो है इन एनिमल्स के थ्रू हम वैक्सीन को भी बनाने के लिए एज ए इनको मॉडल के रूप में यहाँ पे यूज करते हैं। फिर इसके बाद में देखो एक और एग्जाम्पल आपके दिया हुआ है केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग, यानी रासायनिक सुरक्षा जांच। तो हमने जो भी केमिकल्स बनाते हैं, अब वो केमिकल्स हमारी बॉडी पे कैसा इफेक्ट डालेगा और अधिकतर जैसे टॉक्सिक या जहरीला प्रभाव वगैरह है, तो इस तरीके की टेस्टिंग भी हम किस में करते हैं, इन ट्रांसजेनिक एनिमल्स में करते हैं, जिससे कि उनमें जो इफेक्ट पड़ता है, उनमें जो एंटीबॉडीज बनती है या उनमें जो जो भी अपोजिट रिएक्शन पड़ता है वो हमें इसके थ्रू यहाँ पर पता लग जाता है। तो यहाँ पे देखो ट्रांसजेनिक गॉट है जिसको इस मेथड के लिए बनाया गया है। अब देखो मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल बता रही हूँ जो आपके जेनेटिक्स वाले में भी आएगा। यह है ट्रांसजेनिक सीप एंड लैम्ब, और ये 1996 में आपने सुना होगा डॉली एक भेड़ बनाई थी, और उसको जो है एक स्पेशल जो यहाँ पे देखो टेक्निक भी लिखी हुई है, somatic cell nuclear transfer technology. इसमें जो है जो भी मेल फीमेल मेल और फीमेल यहाँ पे लिए गए थे, तो जो फीमेल थी उस फीमेल की सोमेटिक सेल यानी जो कायिक कोशिका है उस कोशिका से हमने न्यूक्लियस लिया था, और दूसरी वाली जो मदर थी उसके अंदर उसको इंजेक्ट किया गया था। और फिर उसके बाद में ये डॉली जो है एक नई क्लोन की तरह आप इसको कह सकते हो, और उसमें जो भी उन्होंने कैरेक्टर लिए थे उन कैरेक्टर को लेके यहाँ पे आई थी। और इसमें देखो यहाँ लिखा भी है कि ये फर्स्ट ट्रांसजेनिक लैम्ब थी और इसमें जो है ह्यूमन में जो ब्लड क्लॉटिंग का फैक्टर होता है नाइन्थ, उसको यहाँ पर लिया गया था। तो ये इस तरीके के कुछ केसेस हैं जिसमें इसको स्टडी किया जाता है। फिर देखो एक और एग्जाम्पल है जिसमें ट्रांसजेनिक फिश ये इसलिए तैयार की गई हैं क्योंकि आपको पता है कि अधिकतर जो एरिया है उस एरिया में जो है मीट या मांस खाया जाता है, तो इसमें इन फिशेस का साइज बढ़ाया जाता है। यहाँ पे देखो आपको कंपेयर करके भी बताया गया है कि जो ट्रांसजेनिक फिश होती हैं उनकी ग्रोथ की जाती है जिससे उनका साइज बढ़ जाए, और ये भी किसके थ्रू की जाती है, ग्रोथ हार्मोन। और इसको करने से क्या होता है कि जब इसका साइज बढ़ेगा तो हमें मीट भी जो है वो ज्यादा मिलेगी। और ऐसे यहाँ पे देखो एक और एग्जांपल ग्लो फिश का दिया हुआ है, इसके अंदर भी जो है इस तरीके से ग्रोथ हार्मोन देके इसके साइज को बढ़ाते हैं। ऐसा ही काम हम शिप में भी करते हैं। अब देखो एक एग्जाम्पल मैं और आपको करा रही हूँ, ट्रांसजेनिक काउ, ये गाय बनाई गई थी, उसका नाम था रोजी, और ये 1997 में बनाई गई। और इसमें एक्चुअली ह्यूमन प्रोटीन, जो हमारी ह्यूमन की जो फीमेल्स होती हैं, मादाएँ होती हैं, उनके मिल्क में जो प्रोटीन होता है उस प्रोटीन का जीन यहाँ पर एंटर कराया गया और उसका नाम है अल्फा लैक्टा एल्ब्यूमिन। तो ये जो प्रोटीन है उस प्रोटीन को बनाने वाला जीन इसमें डाला गया। तो इसका जो मिल्क है वो मिल्क बिल्कुल ह्यूमन फीमेल के मिल्क के जैसा मिलता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, प्रोडक्शन। तो प्रोडक्शन यहाँ पर बढ़ाने के लिए इस ट्रांसजेनिक काउ का निर्माण किया गया। अब देखो एक एग्जाम्पल मैं और आपको बता रही हूँ, ट्रांसजेनिक पिग, यानी कि जो सुअर होते हैं उन सुअरों को भी आज बन, आजकल बनाया जा रहा है। और इसलिए ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि जो ये ट्रांसजेनिक पिग होते हैं, इन पिग में जो एंटीजेंस होते हैं वो एंटीजेंस जो हैं ह्यूमन जैसे ही होते हैं, इसलिए हम इसको यूज करते हैं किसके लिए, ऑर्गन, जो आर्टिफिशियल ऑर्गन आप आज आपको पता है कि हार्ट भी बन रहा है, लंग्स भी बन रहे हैं, किडनी भी बन रहा है। तो ये जो आर्टिफिशियल ऑर्गन बनाए जा रहे हैं उनके लिए हम किसका यूज करते हैं, इन ट्रांसजेनिक पिग का करते हैं और ये इसीलिए है क्योंकि इनके एंटीजन और हमारे एंटीजन सेम होते हैं। और यहाँ आप प्रोसेस भी देख रहे हो कि किस तरीके से जो है इनके अंदर कुछ सेल्स को इंजेक्ट किया जाता है जो कि ऑर्गन बनाने के काम में आती हैं और उससे जो है पिग के अंदर हमारे ऑर्गन जो है वो डेवलप होते हैं। तो आज ये कुछ एग्जाम्पल जो हैं वो मैंने आपको ट्रांसजेनिक एनिमल्स के करा दिए हैं। अब यहाँ पे देखो, अब इसमें देखो एक कुछ मैं और दो टॉपिक यहाँ पे रह रहे हैं जिन्हें अपन नैतिक मुद्दे या एथिकल इश्यूज बोलते हैं। और ये इसलिए किए गए हैं ताकि हम ये जितनी काम कर रहे हैं उस काम करने में हमें क्या बेनिफिट है। तो उसके लिए देखो एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज है Biopatent. कभी आपने नाम सुना होगा, इसे जैव पेटेंट या Biopatent कहते हैं। और इसमें एक तरह का प्रोटेक्शन है, ये एक सुरक्षा है कि जैसे मान लीजिए आज अगर आपकी कोई चीज है तो अगर वो कोई ले लेता है तो आप उसे बताने के लिए कि भाई ये चीज मेरी है, कुछ आप एविडेंस देते हो, कुछ प्रूफ देते हो, आपने कहाँ से खरीदी, कैसे खरीदी ये, तो तभी जाके आपको उसका अधिकार या राइट मिलता है। तो वही यहाँ पर चीज है और इसी को हम बोलते हैं Biopatent कि अगर आपने किसी बायो प्रोडक्ट का जैव उत्पादन की खोज की है, उसे बनाया है, तो वो सारा प्रोटेक्शन आपका और उसमें सारा अधिकार आपका होना चाहिए। इसी को हम क्या बोलते हैं, Biopatent. और इसका फायदा क्या है? इसका फायदा ये है कि उससे संबंधित जो भी इनकम होगी, जो भी पैसा मिलेगा, उसका कुछ परसेंट वो आपको भी मिलना चाहिए, इसलिए ये Biopatent किया जाता है। अब यहाँ पे देखो, हालांकि बहुत सारी चीजें हैं और पहले जो हमारा india थोड़ा इस मामले में पीछे ही रहता है, तो हमारे पास में ऐसी अच्छी अच्छी चीजें थी, लेकिन उसका Biopatent जो है बड़े जो कंट्रीज होते हैं जैसे अमेरिका वगैरह है, उन्होंने करवा लिया, तो उसके लिए हमें बहुत सारी चीजों का पेटेंट वापस से अपने अधिकार में लेना पड़ा। अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, जैसे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है राइस या चावल का। अब आपको पता है कि एशिया में जो है बहुत समय से जो है चावल अपन खाते हैं, अपने यहाँ उगाया जाता है। और अगर अपन डेटा के अनुसार देखें तो हमारे पास में दो लाख वैरायटी मिलती है किसकी, चावल की। और उसके अलावा अगर आप देखो तो सबसे अच्छी वैरायटी अपन किसको कहते हैं, बासमती चावल। और इस बासमती चावल की भी लगभग 27 जो है वैरायटीज मिलती हैं और ये सब हमारे india और एशिया में ज्यादा उगाया जाता है। लेकिन 1977 में अमेरिका ने बासमती चावल का जो है पेटेंट अपने उसमें ले लिया था। अब इसमें यह है कि जितना बासमती चावल है वो जितना भी सेल होगा उसमें कुछ परसेंटेज जो है उस कंपनी को जाता है, इसलिए जो है इसके ऊपर काफी जो है कहना चाहिए एक तरीके से लड़ाई सी हुई और फिर जाके जो है हमारे को इस बासमती राइस पे पेटेंट मिला। उसके बाद में एक और एग्जाम्पल है, जैसे करेला, जामुन, बैंगन, ये भी जो है पेटेंट इसको यूज किया जाता है डायबिटीज में। तो इसका जो पेटेंट है उस पेटेंट को भी जो है दूसरे जो इंटरनेशनल कंपनी है उन्हों उनको ये मिल गया था और इसलिए भी जो है इस पे वापस से एक तरीके की चीजें की गई और फिर कहा गया कि हमारे आयुर्वेद है या ये मान के चलिए वेल्थ ऑफ india जो हमारी कंपनी है उसने बहुत पहले ही डायबिटीज के कंट्रोल में इनका यूज कर दिया था। तो इसके बाद में काफी समय बाद जो है इसका पेटेंट हमें मिला। उसके बाद में कुछ हमारे पास में जो भी हमारी नेचुरल चीजें हैं जैसे हल्दी है, नीम है, हड़द है, आंवला, अमलतास, ये बहुत सारी आयुर्वेदिक चीजें हैं जिनका भी जो है पेटेंट जो है फॉरेन कंट्रीज ने ले लिया और उसको अब धीरे धीरे हम वापस से अपने पेटेंट में ले रहे हैं। तो ये कुछ चीजें हैं जो कि Biopatent से रिलेटेड हैं। फिर उसके बाद में एक और टॉपिक है, इसके बाद में इसमें एक लास्ट टॉपिक है Biopiracy या जिसे जैव चोरी भी कहते हैं। अब इसमें देखो वही चीज है कि जैसे अभी Biopatent है वो किसने ले लिया, वो Biopatent ले लिया अमेरिका ने, तो वो एक तरीके की क्या कहलाती है, जैविक चोरी। तो Biopiracy को आप नॉर्मल कह सकते हो कि जो भी हमारी चीज है उस चीज में, जैसे मान लीजिए कि हमारी कोई इंटरनेशनल कोई भी चीज है या फिर ये मान लीजिए कोई हमारे डिस्कवरी है या कोई और चीज है, तो अगर उस पर कोई अपना अधिकार कर लेता है तो इसे हम क्या बोलते हैं, Biopiracy. आप लोग कई बार सुनते होंगे कि ये सीडी है वो पायरेटेड है, तो पायरेटेड मतलब होता है चोरी। तो वो यहाँ पर भी इसी तरीके की चीजें हैं। तो हमारे पास में बहुत जैसे एग्रीकल्चर से रिलेटेड है या मेडिसिन से रिलेटेड है या माइक्रो ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड है या बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, तो ये जो भी चीजें हैं उन पे अगर हमने उसकी डिस्कवरी करी, हमने उसका यूज किया है और कोई अपने नाम से उस चीज को कर लेता है तो इसे हम क्या बोलते हैं, Biopiracy. अब इसके लिए देखो कुछ यहाँ पर हमारे india के अंदर, और ये कभी ना, नाम पूछा भी जाता है, ये है आनुवांशिक अभियांत्रिकी संस्तुति समिति। ये नाम कभी पूछा भी जाता है कि ये जैक क्या है। तो इसके अंतर्गत ये एक तरीके का ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर हमारे इससे संबंधित कोई भी इंक्वायरी है, कोई भी रिपोर्ट है तो वो इसमें की जाती है। और जैसे मान लीजिए बायो से रिलेटेड है या और भी कोई रिलेटेड है तो यहाँ पर इसकी इंक्वायरी या रिपोर्ट यहाँ दी जाती है जिससे कि ये इसको करते हैं। अभी तो जैसे मान लीजिए कि ये पार्लियामेंट वगैरह में जो बिल वगैरह होते हैं उनमें अपन इसको काम में ले सकते हैं। और उसके बाद में देखो कि सारी जो चीज़ें, ये चीज़ें जो है हमारे बायो से रिलेटेड हैं, इसलिए हमने इसको Biopatent या Biopiracy. बाकी चीज़ें दूसरी भी हैं, हम नॉर्मल जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, निर्जीव चीज़ें, उनका भी पेटेंट किया जाता है, उनकी भी पायरेसी होती है। तो ये यहाँ पे आज आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया। Okay, thank you.